आदियोगी शिव को आम तोर पर हमेशा स्वयम भू कहा जाता है क्योंकि उनका स्रिजन किसी विशेश पल में नहीं हुआ है। वो किसी चीज के जरीए घटित नहीं होता। वो बस मौजूद होता है। इसी लिए शिव थे। स्रिष्टा, ब्रह्मा आए और उन्होंने स्रिजन शुरू किया। तो अनेक आकाश गंगाएं, ग्रह, जीव, इंसान, ये सभी उनसे निकले। स्रिष्टी का चक्र शुरू हो गया। और शिव जुस्तिर बैठे थे, ने अपनी आखे खोली और स्रिष्टी को देखने लगे। जब उन्होंने स्रिष्टी को ध्यान से देखा, तो उन्होंने देखा कि लोग अलग-अलग स्तरों पर तमाम तरह के संगर्षों, पीड़ा, दुख, कष्ट से गुजर रहे हैं। यहां वहां थोड़ा बहुत सुख और खुशी थी, तो जब उन्होंने ये देखा, उन्हें स्रिष्टी अच्छी नहीं लगी। उन्होंने चारों और देखा, फिर उन्होंने देखा कि ब्रह्मा को अपनी स्रिष्टी पर बहुत गर्व है, वो बहुत ही गर्व और खुशी से अपनी स्रिष्टी को देख रहे थे, फिर उन्हें लगा कि दो आँखें पर्याप्त नहीं हैं, इसलिए उन्होंने इस ओर देखने के लिए एक और सिर पैदा किया, वो किसी चीज से चूकना नहीं चाहते थे, फिर उन्होंने एक और सिर पैदा किया, फिर उन्होंने एक पाचवा सिर पैदा किया, जो उनके गर्व के लिए एक ताज की तरह था, किसी खास चीज को देखने के लिए नहीं, बस एक औ बहुत गुस्सा आया, वो ब्रह्मा पर छप्टे और उनका पांचवा सेरु खाड़ दिया, अब उनके पास सिर्फ चार हैं, ब्रह्मा पीड़ा से कराते वे बोले, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो शिव ने कहा, क्या आप अपनी बनाई इस रिष्टी को लेकर शर ब्रह्मा बोले, मैंने पीड़ा को नहीं बनाया, नहीं मैंने खुशी बनाई है, मैंने बस रिष्टी बनाई है, ये उनके उपर है कि वो इससे कैसे गुजरते हैं, ये उनके मन में हैं, फिर शिव ने कहा, मन को किसने बनाया, वो भी आपने बनाया है, ब्रह्मा बोले, मन उनका अपना कोई गुण नहीं है, वो सिर्फ मौजूद है, लोग उसे खुशी में बदल सकते हैं या दुख में, लोग उसे कश्ट में बदल सकते हैं या परमानंद में, ये उनके उपर है, फिर शिव बैट कर बहुत ध्यान से स्रिष्टी को देखने लगे, उन्होंने हर जीव को ध्यान पूर्वक देखा, और फिर अपने मन को जानना चाहा, इसलिए उन्होंने अपनी आखे बंद कर ली, और अपनी ही स्रिष्टी अपने मन की प्रकृती को देखने लगे, और जब उन्हें आत्मग्यान हुआ, जब उनका आत्मग्यान एक विशेस पर पहुँचा कि वास्तव में स्रिष्टी गुणहीन है, हर व्यक्ति जो चाहे वो बन सकता है, मन गुणहीन है, जब उन्होंने ये ग्यान पालिया, तो वो इतने आनंद विभोर हो गए, इतने आनंद विभोर कि वो उचलने और नाचने लगे। जब वो बेताहाशा, पूरी भागीदारी के साथ नाच रहे थे, जब उनके शरीर की हर कोशिका अपने आप में एक रित्य बन गई थी, तो अचानक उन्हें एसास हुआ, कि ये न्रित्य भी जरूरी नहीं है, और उन्होंने ध्यान दिया, कि उनके न्रित्य के चरम पर प स्थिर्ता इसी दिन घटित हुई, महा शिवरात्री की रात को ऐसा हुआ था, पर्मानंद की तीवरता से संपून, विनाश और स्थिर्ता, उन्होंने बारी-बारी से ये दोनों चीजे की, आप इसी कलपना चित्र को देखते हैं, कभी वो न्रित्य करते हुए और उलास्म होते हैं, कभी बिल्कुल स्थिर्च जैसे किसी चीज का अस्तित्व ही नहीं है, जब हम शिव को विनाश करता कहते हैं, तो इसका मतलब दुनिया का विनाश नहीं है, इसका मतलब आपकी दुनिया का विनाश है, आपकी दुनिया मुख्य रूप से, पिछले अनुभवों और प्रभावों का एक धेर है अतीत सिर्फ आपकी विचार प्रक्रिया से होकर वर्तमान में घुस रहा है और वो आपकी इच्छा प्रक्रिया के जरिये खुद को भविश्य में पेश कर रहा है जिसे आप अपनी इच्छा कहते हैं वो मूल रूप से अतीत का एक बढ़ाया चढ़ाया गया रूप है इसलिए अतीत का विनाश जरूरी है क्योंकि अगर आप स्रिष्टी की भविता को जानना चाहते हैं तो वो सिर्फ वर्तमान में मौजूत पल से ही संभव है जो अभी यहाँ है एक मातर रास्ता यही है पून स्थिर्ता में अतीत का अस्तित्व नहीं होता पून कती में भी अतीत का अस्तित्व नहीं होता ये दो मूल मार्ग हैं जिन्हें शिव ने खो जा ताकि आप स्रिष्टी और स्रिष्टी के स्तिरोत तक पहुन सकें